आज मुझे टेलिविजन पर इस तरह देखकर आप सब ये सोच रहे होंगे कि आपका फेवरिट पसंदीदा मशूर प्रोग्राम फूल खिले हैं गुल्चन-गुल्चन जो दूर दर्शन पे 21 सालों तक चला और तबस्म और फूल खिले हैं गुल्चन-गुल्चन दोनों एक दूसरे से इतने मिल गए कि दोनों को अलग-अलग हम तसवर ही नहीं कर सकते आज आपको लग रहा है कि ये प्रोग्राम फिर से शुरू हो गया है तीन साल के गैप के बाद हम बिलकुल ठीक पैचाना आपने आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी हस्ती से करवा रहे हैं जिसने ना सिर्फ हिंदुस्तान में बलके पूरी दुनिया में पांच-पांच मीडियास पे रिकॉर्ड तोड़े हैं उन्हें पचास साल फिल्मों में हो गये हैं पचास साल रिड विजिन पे दूर दर्शन पे हो गए हैं जिहां आज तक हिंदुस्तान में पच्चेस साल किसी कलाकार के दूर दर्शन पे नहीं हुए ये पहली सिल्वर जुबली है दूर दर्शन की तो आएए आज हम आपके मुलाकात करवाते हैं मल्ती मीडिया पर्सनेलिटी बेबी त तो बस्तुम जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया साथ ही साथ मैं अपने दर्शकों की आभारी हूँ कि उन्होंने अपनी महबत प्यार और पसंद की वज़े से चेलिविजिन पे मेरे पच्चेस साल पूरे कर वाये लिकिन मुझे मज़ा सबसे जादा उस्वात आया जब आपने मेरे इंट्रोडक्शन में मेरे नाम के साथ बेबी जोड़ा देख लीजिए मेरा बच्पन कितना पावरफुल था कि आज भी लोग मेरे नाम के साथ बेबी लगाते हैं लेकिन मैं आपको बता दू कि जाती जिन्दगी में मैं ग्रैंड मदर बन गई हूँ दादी टेलिविजिन पे पहली मरतबा आने का मौका आपको कैसे मिला 1972 में जब मुंबई में दूरदर्शन आया तो मेरे दिल की कली खिल गई और मैंने सोचा कि फिल्मों में तो इतना मैंने काम किया है रीडियो पे भी किया सब जगे किया अब टेलिविजिन पे अपने आपको हम आपको जानके खुशी होगी कि मुंबई में दूरदर्शन शुरू हो रहा है 2 अक्तूबर से और हमारे डिरेक्टर ने आपको बुलाया है मैं तो बस इतनी खुश हुई कि नब पूचिये मैं जब यहां आके डिरेक्टर से मिली तो उस वात हमारे डिरेक्टर थे मिस्टर मूर्ती तो मूर्ती साहब ने का कि तबसुम जी हमारा ट्रांसमेशन शुरू हो रहा है चार घंटे रोज का और हम चाहते हैं कि हफते में एक दिन आधा घंटा हम आपको दें और आप उसके लिए हमें एक बड़ा प्यारा सा प्रोग्राम बना के दे दीजिए वराइटी का आदे घंटे के अंदर तो हमनहें सोच है acti ag arch ऐरी हो जाएगी एक डिशेर जाएगी का राद हो जाएगा बने का मूर्ती आप पर परोग्रेम जो आपमें दे रहे इसका नाम क्या है लग नाम माम तो हमने रख रह ridiculous बस है एक बड़ा आप को करना है आप बताईए आप रखो, किसी ने कहँ दिया, चेहग रखो. तो किसी ने कहा के गुलचन रखो. तो मुझे फूरत ख्याल आया कि बेगम अख्तर की बड़ी मशूर घजल है. जिसकी लाइन है फूल खिले है घुलचन गुलचन. तो मैंने का कि भई ये मिसरी उठा के क्यों ना रख दिया जाए फूल खिले हैं गुलचन गुलचन तो सारे लोग खुश हो गए और ये नाम पढ़ गया और मुझे बड़ी खुशी है मैडम तबस्रम के मेरा दिया हुआ ये नाम आज तक लोगों की जबान पर है और मेरा प पैसे मिलते हैं तो अब तो शोहरत भी मिलेगी दौलत भी मिलेगी और हम जब यहां आए तो हम सुनके ठंडे हो गए हमें उन्होंने कहा कि 75 रुपए पर प्रोग्राम हम आपको देंगे खैर हमने सोचा चलो क्या बुरी बात है शोहरत मिल रही है और फिर एक पेमिन्ट मिल रही थी वो थी 750 रुपए यानि जीरों लगने के लिए 21 साल हमें बिताने पड़े इसका मतलब यह हुआ कि आप पैसों की काफी लालची हैं गलत बिलकुल गलत पैसों की लालची मैं नहीं हूं हकिकत को बयान करना लालची होना नहीं होता आप दूर दर्श रुपए और आखीर में 750 रुपए से ज़्यादा मिला ही नहीं है यानि सही मानों में मैंने अपने देश्वासियों का मनोरंजन किया है बगर पैसे लिए अगर मैं बंद कर देती और कहती नहीं मुझे ज़्यादा पैसे दो वरना मैं प्रोग्राम नहीं करूंगी तो पैस मेरे लिखे हुए आर्टिकल्स, मजमून, चोटी-चोटी कविताएं, चुटकुले, बहुत सारे रिसालों में, मैगजीन में, अखबारों में चपते थे, बच्चों के रिसालों में तो बहुत जादा चपते थे, और लिखने पढ़ने का शौक बच्पन से मुझे जादा इ ऐसा था कि अर्दू के और हिंदी की जितने भी बड़े-बड़े राइटर्स हैं, शायर हैं, शोरा हैं, उनकी गोद में मेरा बच्पन भीता, इसलिए लिटररी महौल बहुत जादा रहा, और आज मेरी हस्ती का, मेरी परसनालिटी का सबसे जादा पावरफुल टगणा प पांच-पांच मीडिया में आपकी जिन्दगी का सफर बहुत ही लंबा और तवील है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी पूछूंगी, हमें बताइए कि फिल्मों में आप कब कैसे और क्यों आई, मेरे माता-पिता दोनों जर्नलिस्त थे, फ्रीडम फाइटर थे, और अपना बार निकालते थे, तन्वीर मन्थली, साथ यसाथ यह भी कहूंगी, कि तेज, प्रताप और मिलाप के बंबे में रिप्रेजेंटिटिव थे, वो जब बंबे आए तो उन्होंने जो एक मैगजिन निकाला, वो फिल्मी भी था, सामाजी भी था, स्यासी भी था, और फिल्म से कहा, कि एक फिल्म बन रही है, और उसमे एक छोटी सी बच्ची का रोल है, हम चाहते हैं कि आप अपनी बच्ची से उस फिल्म में काम करवाएं, लेकिन चूंके हमारे माता-पिता उस जमाने में फिल्मों में लाना अपनी बेची को पसंद नहीं करते थे, इसलिए उन्ह कर दिया, और का के नहीं, फिल्मों में तो हम काम नहीं करवाएंगे, तो राजंदर कृशन ने और ओपी दत्ता सहाब ने मिल के कहा, कि भई देखो, तड़ाई का जमाना है, फिल्मों में काम करोगे, अच्छा पैसा मिल रहा है, और तुमारी छोटी बच्ची डिरेक्टर जो बबुरावपाई सहाब थे और डीरी केशब सहाब थे और नहीं लड़की आई है, जिसे महभूब सहाब ने इंट्रेड्यूस करवाया है, फिल्म तकदीर में, और वही इस फिल्म की हीरोईन है, उसका नाम है नर्गिस, नर्गिस एक फिल्म हम बना रहा है जिसका फिल्म का नाम भी नर्गिस है, और उसमें नर्गिस जी की छोटी बहन का रोल है, जो हम चाहते हैं कि बेबी तबस्तुम करे, यह बात मैं आपको बता रही हूं 1946 की, और 1946 में मैं फिल्मों में ऐसी आई, कि आज देखते ही देखते, 50 साल हो गए, पन के दिन बुला ना देना लंबे हैं जीवन के रस्ते, हाँ वो चले हम गाते हस्ते लंबे हैं जीवन के रस्ते, हाँ वो चले हम गाते हस्ते, गाते हस्ते दूर देश एक महल बनाए, प्यार का जिसमें दीप जलाए दूर देश एक महल बनाए, प्यार का जिसमें दीप जलाए दीप जलाए दीप जला कर पुझा न देना, आज हसे कल रुला न देना वो बचपन के दिन बुला न देना आप में हमेशा 21 सालों तक फूल खिले हैं गुल्चन गुल्चन में अपने महमानों की खूब खिचाई की खूब खिचाई की बिलकुल घलत खिचाई तो आजकल हो रही है मैं तो जब भी बोली जितना भी बोली शाल में लपेट लपेट की की हैं यह बिलकुल वैसी बात हो गई कि माँ को अपनी माँ ना कहा जाए बात, व्यक्ति, परसन वही रहता है लेकिन लफज बदल जाता है मैंने भी लोगों से यह सवाल किया है कि बहुत मस्कामारते हो, बहुत चम्मजगिरी करते हो, बहुत जूतियां चाड़ते हो, लेकिन उसका अंदाज ऐसा होता था, कि हमने सुना है कि आप खाने पीने के बहुत शक्तिन हैं, और खास तोर पे मक्षन बटर आपको बहुत अच्छा लगता है, खाना भी और लगाना भी, तो तबस्रम जी, बात एक ही है, लेकिन अंदास बदल जाता है, तो मेरा अंदास जो था खिचाई का, उसमें लोगों की इंसल्ट नहीं होती थी, आज लोगों की इंसल्ट होती, और इसका सबसे बड़ा सुबूत तो यह है कि खिचाई मैंने ज्यादा भयानक तरीके से नहीं की, क्योंकि वो प्रोग्राम फूल के लिए हैं, गुल्चन गुल्चन एकीस सालों तक चला, मुझे आप बताईए, क कौन से अधाकार हैं, राइटर हैं, डिरेक्टर हैं, प्रोडूसर हैं, जो पबलिसिटी के मौताज हैं, जिनको अच्छा लगा, अरे भाई, उनको अगर बुला रगरा होता है, और मैं खिचाई कर रही होती, तो एक के साल यह प्रोग्राम चलता ही, क्यों? अच्छा अब एक बाद तो बताईए, आप में वो सारे गुन हैं, हूबियां हैं, जो एक टॉप की हिरोईन में होनी चाहिए, और वो मकाम आपको मिल भी चुका है, लेकिन एक चीज की कमी लोगों को महसूस होती है, कि आपने डांस में सीखा, क्या है तवस्न जी, मुझे डांस मतलब नाचना अच्छा नहीं लगता है, नाचाना अच्छा लगता है, बादू को? देखे न, आप लोट क्यों घराब करते हैं, तो चलिए, हाला कि मैं कोशिश की एक दो पिक्चर में ऐसा नहीं किया है, मैंने ट्राइ नहीं किया है, प अच्छा नहीं कि देखे रहा है, और मेरी मेकप में देख रहा है, और इनके समने में ऐसा रुप से जाती हूँ, आखे नीचे गर के बात करते हैं, और इन लोग चार उप्या, पांस रुपया में मुझे रही है, ऐसी झछलक और ऐसे नकरे सब देख लेते, तो कुछ अज प्रीबन हर फिल्म में आप मरते जरूर हैं, अब ये बताईए कि अपनी खुशी से मरते हैं, अपनी मर्जी से मरते हैं, या प्रोडूसर और डिरेक्टर आपको जबरदस्ती मार डालते है, तब असुम जी इस दुनिया में कोई इंसान अपनी खुशी से नहीं मरता, अग लेकिन तबसुम जी अब इतना मर चुका हूं इतनी फिल्म में चल चुकी जिसमें में मरा हूं, कि एक हावज जाते हैं इंडस्ट्री में अगर चंकी पांडे मरा तो ये प्रोडूसर जिंदा है, अगर जिंदा रहा तो प्रोडूसर मर गया, अच्छा, यानि आपका मरना जो है वो पिक्चर की कामियाभी की गैरंटी है, ऐसे बोलते हैं, आजकल ऐसे कोई गैरंटी होती नहीं, लेकिन है पिक्चर में कोशिश तो करते हैं, मुझे मानने के लिए, और मैं अपने जान बचाने के लिए, प्लीस, अच्छा, फूल खिले हैं गुल्षन-गुल्षन 21 साल तक चला, 1972 से लेके 1993 तक, आपको सबसे अच्छा प्रोग्राम अपना कौन सा लगा और क्यों? मुझे कौन साल लगा यह तो बढ़ा मुश्किल है कहना यूँ कि सेकड़ों प्रोग्राम हुए हैं बलके हजारों हजार से जएधी प्रोग्रैम हुए हैं, लेकिन हाँ एक प्रोग्राम मुझे एक बहुत अची तरह याद आ रहा है इसलिए कि वह बहती ऑफ-बीच प्रो यह उस वत की बात है जब हमारे दूर दर्शन के डिरेक्टर थे शास्त्री जी, मैं आ रहे थी और बांदरा के सिगनल पे गाड़ी रुकी तो एक भीकारी ने हाथ निकाला बाहर और भीक मांगी के दस पैसा दे दो, मैंने गौर से देखा तो मेरे रुंग्टे खड़े हो ग इस एकरेक्टर आर्टिस्ट और विलन वो मकाम हासल हुआ था जो अमरीश पुरीजी को हासल है मैंने उन्हें अपने साथ फॉरण गाड़ी में बिठाया और का चलिए मैं जा रही हूं टेलिविजिन सेंटर और वहां आपको मैं मिलवाती हूं डिरेक्टर साब से जब मिले तो उन्हों ने पहचान लिया कि यह तो परभाद के जमाने के बहुत ही मशूर कलाकार है उन्हों ने परभाद से उनकी फिल्म में मंगवाई और मुझसे का कि देखो तबस्म तुम आज जो जिस कलाकार को रेकॉर्ड कर रही है उसको बाद मे कि फिल्म जगत का एक चमकता हुआ सितारा आसमान से तूट कर बांदरा के सिगनल पे आगे रहा है जिसे हम आपके सामने पेश कर रहे हैं और उसके बाद तबस्म जी आपको जानके हैरत हुई होगी कि उस भिकारी को बांदरा के सिगनल पे इतनी भीक मिली कि वो देखते देखते रात भर में लगपती बन गया मुझे अची तरह रहात है कि उस बात हमारे माहराश्ट्रा के चीफ मिनिस्टर थे श्री एस बी चोहान साब तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर फंड में से निकाल के दस अजार रुपए पर शुराम जी को दिये थे और उसके बात दूर दर्शन वालों ने ये फैस्टा किया कि इसी तरह का एक प्रोग्राम और शुरू किया जाए जो बिलकुल अलग तलग हो चुनाचे वो प्रोग्राम शुरू हुआ जिसका नाम था परीक्रमा और जिसे पेश करते थे कमलेशवर जी तो मैं कह सकती हूं कि फूल खिले है कि जब आपके सामने आके बैठते थे तो घब रा जाते थे हमें ये बताईए कि कभी कोई आर्टिस्ट ऐसा आया किसी आर्टिस्ट ने आपको नर्वस कर दिया हूं जी हां याद आ रहा है राखी जी का प्रोग्राम जब आया कि किया जाए तो हमने उनसे डिसकुशन की ये और रिकोर्डिंग हुई और वो भी बैठी और मैं भी बैठीं और रिकोर्डिंग में मैंने राखी जी से पूछा कि काफी अर्से पहले हमने कमाल सहाब से एक सवाल पrem जाए कि कोई बी ओरत अच्छी एक्ट्रिस हो सकती है या अच्छी बीवे हो हो सकती है तो उनका ये ख्याल था कि कोई भी एक्ट्रिस दोनों अच्छी नहीं हो सकती दोनों में से एक अच्छी हो सकती है अब यह हैब बताईिए इस बारे में आपका क्या क्या आप इस भी हैं और आप दीवी भी पिर आप माने Richards भी है और आप माने एक मिनट को तो मैं ऐसी चक्राई एसी चक्राई क्योंगे मैं प्रिपेर ही नहीं थी कि राकी जी पलट के मुझे सवाल पूछ लेंगी बिल्कुल प्रिपेर नहीं थी चक्राई और चक्रागे फिर मैंने अपने आप को संभालते हुए का कि हाँ ठीक है मैं जरूर दूँगी इस सवाल का जवाब जरूर दूँगी लेकिन आज तो मैं सवाल पूछने वाली कुर्सी पे बैठी हुई हूई हूई जिस दिन मैं सवाल का जवाब देने वाली कुर्सी पे बैठूंगी उस दिन मैं सवाल का जवाब दूँगी वो सुनके मैं बहुत नमस होगी अब आया ना शेयर पिंजरे के अंदर आप बीवी भी हैं आप अदाकारा भी हैं और सबसे बढ़कर उस कुरसी पर बैठी हुई हैं जो जवाब देने वाली कुरसी है अब आप हमें बताइए कोई भी औरत अच्छी बीवी बन सकती है या अ अच्छी अदाकारा भी हो सकती है क्योंकि ये औरत के अपने हाथ में है कि वो घर को और बाहर को कैसे जोड़ती है पबलिक से संपर्क जोडने वाले जितने भी मीडिया हैं आपने सब पर काम किया और वो भी 50-50 साल अब आप हमें ये बताइए कि आपको सबसे अच्छा मी दिखाने पड़ते हैं लेकिन मुझे चारो मीडिया में स्टेज सबसे जादा बेहतर लगा क्योंकि सबसे जादा मुश्किल है मुश्किल इसलिए है कि फिल्म जो लोग देखेंगे बाद में पता चलेगी कि वो हिट थी कि फ्लॉप थी बाद में रिव्यूज आएंगे ट पैबलिक ने आपको उड़ा दिया और जहां आप अच्छे हैं वहां तो खेर अच्छी हैं तो स्टेज मुझे सबसे जादा अच्छा लगता है और स्टेज इसलिए अच्छा लगता है कि रूबरू अपने दर्शकों से आमना सामना होता है चाहने वाले एक दूसरे की आखों में आखें डालके बोलते हैं और बाचीत का मजा लेते हैं आज तक आपको कभी किसी ने रोते हुए नहीं देखा आप छुप छुप के रोती हैं या रोती ही नहीं अपने नापाक हाथ मेरे बच्चे को मत लगाना अपना सुहाग मिटा दिया मैंने अपना सुहाग मिटा दिया मैंने अपना सुहाग मिटा दिया सुहाग औरत के बात है कि शोबा होता है लेकिन जब ये कलंग बन जाए तो इसे मिटा देना ही अच्छा है मैंने मैंने अपनी गोद उजड़ने का बदला इसे नहीं लिया मैंने, मैंने उन सो मोग की गोद उजड़ने का बदला लिया है नरें, नरें, ये तुमने क्यों किया, तुम्हे क्या मिला ये करके अमर, मेरे लाल, मेरे बचे, मेरे लाल, मेरा अमर आपको कभी कोई अवार्ड, रिवार्ड या ब्यूटी कुईन, ड्रीम गर्ल जैसा कोई टाइटल या खिताब कभी मिला? सबसे बड़ा तो अवार्ड ये है तबस्तुम जी कि पिछले पचास सालों से पूरी दुनिया मुझे देख रही है मैं कब बच्ची थी, वो लोगों ने देखा, मुझे जवान देखा और अब मुझे फिर से जवान देख रही है मैं ये ने कहूंगी कि मैं बूड़ी हो गई हूँ क्योंकि आदमी दिल से जवान और बूड़ा होता है रहा अवार्ड और रिवार्ड का तालुक तो मुझे महिला शरो मनी अवार्ड मिला है फर्स लेडी ओफ दे कंट्री के हाथ हो उसके अलावा 25 सालों पे भी मुझे नवाजा गया मदर इंडिया इंटर्नाशनल अवार्ड मिला और जितनी इंस्टिटूशन्स हैं यहां की बड़ी-बड़ी बंबई की दिली की हिंदोस्तान की तकरीबन सबकी तरफ से अवार्ड मिल चुके हैं लेकिन टाइटल मुझे बड़ा अच्छा लगा जब मुझे पहली दफ़े फूल खिले हैं गुलशन-गुलशन की वज़े से लोगों ने इंडिया टीवी क्वीन का टाइटल मुझे सबसे अच्छा लगा उसके बाद रे मुझे उस वक्त लगता है जब मेरी सास कहती है कि तबस्म मेरी बहु दुनिया की सारी बहुँं से अच्छी है और उससे भी ज़्यादा खुशी उस वक्त होती है जब मेरी बहु हमाली मुझे कहती है कि मेरी सास दुनिया की सब सासों से अच्छी है औरत होने के नाते औरत की सबसे बड़ी अचीवमेंट ये है कि वो बहसियत औरत एक इनसान अच्छी समझी जाए और मुझे जब इनसानियत के लिए अवार्ड मिलता है और एक अच्छी औरत होने के नाते वो औरत होने के नाते जिसका हर रूप परफेक्ट और अच्छा हो अच्छी माँ, बेहन, बीवी, बेटी, बहु, सास, दिवरानी, जिठानी, तो यह अवार्ड जब मुझे मेरी सास और मेरी बहु ने मुझे दिया, तो मुझे लगा, कि मेरी जिन्दगी में, अब मुझे किसी और अवार्ड और रिवार्ड की ज़रूरत नहीं, सबसे बड़ा अवार्ड मिल गया, मैं आभारी हूँ, उपर वाले की, तबस्सम से तबस्सम, यह आईडिया आपको कैसा लगा, तबस्सम का तबस्सम से सामना, म लेकिन यहाँ पर वही बात है, कि तुम और मैं कहां जुदा हैं, अजी तबस्सम और तबस्सम तो एक दूसरे से जुदा हुए हो यहीं सकते, मैं तो यह कहती हूँ कोई इंसान किसी इंसान से जुदा नहीं है, सब भाई हैं, सब भगवान के पैदा किए हुए हैं, इन्सान को इस आकार में अपने आपको किसी से अलग नहीं मानना चाहिए चमड़ी चली जाती है, सिर्फ आत्मा रह जाती है और आत्मा हर एक की एक है, उसमें सिर्फ दो हो सकते हैं, good and bad बस हम तो यहीं चाहते हैं, कि जो भी एक हो, वो अच्छा हो, बुरा कोई नहीं हो आप एक कवित्री यानि शायरा और राइटर भी हैं, एक अपनी पसंद का कोई शेर, अपना या किसी और का आपने कहा कि जोग सुनाओ और शेर सुनाओ, यह दोनों काम मैं एक साथ कर देती हूं एक वेडिंग एनिवर्सरी के दिन, पती अपनी 25 साल गिरा शादी की जब मना रहे थे तो उन्होंने दोस्तों से कहा कि सुनो, मैं 25 साल से अपनी धर्म पत्नी का, अपनी बीवी का भगत रहा हूं और बीवी ने फोरण पती से कहा, हाँ यह 25 साल से मेरे भगत रहे हैं और मैं इनको डूगत रही हूं औरतें बहुत अच्छी होती हैं बहुत प्यारी होती हैं हर रूप में अच्छी होती हैं लेकिन मैं चाहूंगी कि वो बोलने में भी ज़रा अच्छी हो जाएं औरतें जब चिड़के ऐसी की तैसी करने पर आ जाती हैं किसी की भी तो वो औरतें अच्छी नहीं लगती मुझ तुम्हारी शान घट जाती कि रुद्बा घट गया होता तुम्हारी शान घट जाती कि रुद्बा घट गया होता जो तुमने गुसे से कहा वही प्यार से कहा होता प्यारा प्यारा बोलो मीठा मीठा बोलो उसी हमें खुद भी खुश रहोगे और दूसरे भी खुश में लोगों को कहती थी कि कोई मैसिज दीजिए अब आप कोई मैसिज दीजिए मेरा मैसिज अपने दर्शकों के लिए ये है कि जिन्दगी में तीन चीजें बहुत ही हसीन खुबसूरत और सबसे ज्यादा अट्रेक्टिव होती हैं नमबर वन जवानी नमबर दो सुन्दरता खुबसूरती और नमबर तीन पैसा ये तीन चीजें ऐसी हैं जो जिन्दगी में हर एक को सबसे ज्यादा अच्छी लगती हैं लेकिन ये न भूलिए कि जितने अच्छी ये तीन चीजें हैं उतने ही ये बेवफा भी हैं जिन्दगी भर साथ निभाने वाली इन तीन इस साल, सुंदर्ता, आज ही सुंदर्ता का तो बिलकुल यह भरोसा नहीं है, एक लम्हे का खेल है, अभी चेचक निकलाए, या तलते हुबे खौलता हुआ तेल मुँपे आ जाए, तो एक मिनट में सुंदर्ता चली जाती है, और रहा धन, धन तो हाथ का मैल है, आज है, तो नहीं, इसलिए मैं हर इस प्रोग्रायम के देखने वाले से यही कहुंगी, कि जिन्दगी में ये तीन चीजें आप माइनस करके रख दीजिए, आप समझिए कि आप जवान भी नहीं है, आप खुफसूरग भी नहीं है, आप धन्वान भी नहीं है और उसके बाद अपने दिल को, अपने दिमाख को, अपनी आत्मा को और सबसे बढ़कर अपनी जबान को इतना मीठा बनाईए कि जब वो सारी चीज़ें आपके पास ना हूँ, तो भी लोग आपको चाहें, प्यार करें और इज़त दें तब असुम जी, आप 21 सालों तक इंटर्वियू लेती रहीं और आज, आज आप इंटर्वियू देने आई हैं, इसलिए मैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करती हूँ, अपनी तरफ से, अपने दर्शकों की तरफ से, और दूर दर्शन की तरफ से, नमस्ते, आदाव दूर देश एक महल बनाए, प्यार का जिसमें दीप जलाए, दीप जलाए पुछा न देना, आज हसे कल गुला न देना, ओ पचपन के दिन गुला न देना